नमस्कार मैं हूँ करंबियर और आप देख रहें फालो अप 16 दिनों के इंतजार के बाद उप्तरकासी के सुरंग में फसे 41 मजदूरों को बाहर आए अब तक्रीवन 24 गंटे होने को है अब सवाल है दुरगटना से सबग लेने और एक और सरकारी जाच कमीटी के जाच पर आज हम इस निर्मार से जुड़ी कमपनी प्रोजेट के डीपी आर इसके पैसे से जुड़े तथ्यों पर तो पड़ताल करेंगे ही इसके साथ ही इस पर भी जाच पड़ताल करेंगे कि क्या ये देवभूमी के परवत इस तमाम अनियंतरी निर्मार को जहिल पाएंगे क्या पहाडी नगर और खुद पहाड उन दस्यों लाग परेटकों या चाहे तो उन्हें तीर से आत्री कहलें का बोज जहल पाएंगे जो इन राज मारगो और रेलवे के जरिये वहाँ जाधमकने वाले हैं इसको भी समझने की कोशिस करेंगे वैसे तो सुरंग बनाने की तक्नीक करीब 200 साल पुरानी है और ये खतरनाक नहीं है इसे सही से बनाने के लिए चट्टानों की नाजुपता और मजबूती वगेरे की गहन परताल करना जरूरी होता है साड़े चार किलोमीटर लंबे सिलक्यारा बढ़कोट टरनल के निर्मार निर्मार का काम कर रही कंपनी और कथी तवर पर सुरच्छा नियमों की अंदेखी को लेकर कई तरह के सवाल अब उठने लगे हैं नेशनल हाईवेज एन स्फ्रास्टक्चर डप्लमेंट का अप्रेशन लिम्टेड यानि एन एचाई डी सील के मुताबिक एनच एक सो चो चो तीस वत पढ़ने वाले इस दो लेन के टरनल निर्मार का काम नवयूग इंजिनरिंग कंपनी लिम्टेड कर रही है नवयूग इंजिनरिंग हैदराबाद इस सिद नवयूग समु का हिस्सा है जो बंदर गाहों सड़कों की निर्माड बिजली और सिचाई परूजनाओ जैसे छित्रों में काम करती है जैसा की बताया जा रहा है कि सुरंग में किसी तरह का एस्केप पैसे नहीं बना था जबकि सरकार के दिसान अलदेश के मताबिक डेड़ किलो मीटर से लंबी सुरंग में एमर्जनसी निकास होना जरूरी होता है इसकेप पैसे जा सुरच्छिन निकलने का रास्ता किसे कहते हैं ये भी आप जाल लिए सड़को या रेल मार पर पढ़ने वाली लंबी मुक्ष सुरंगों के पास वो छोटी सुरंग होती है जिने इसलिए तयार किया जाता है ताकि किसी दुरगटना के इस्तिती में लोगों को वहां से सुरच्छिन निकाला जा सके या उन्हें मजदत पहुचाई जा सके साड़े चार किलो मीटर लंबी सिला क्यारा अब बढ़कोट टरनल के साथ जीरो दो समनो तीन तीन किलो मीटर लंबे संपर्क रोड और इसके टरनल को साथ तयार करने का जिक्ट कमपनी की आदकारी बेप साइट पर भी मौजूद है यह बात हाथ से के बाग गठिक जा समीत के सदेस्टों के प्रारंबिक जाच में सामने आई है भारत सरकार ने निसनल हाईवे अथार्टी के अंतरगे तयार होड़े 29 तरनों का आड़ित करने का भी अब कह दिया है सिला क्यारा बढ़कोट सुरंग निर्मार को साल 2018 में मंजूरी देते समय कैमनेट कमेटी आप एकोनामिक्स अफेर्स ने निर्मार का कुल समय चार साल बताया था जबकि प्रोजेट की लागत 11.96 करोड रुपे बताई रही थी हाला कि एनचाई DCL का कहना है कि अब काम साल 2024 के मत तक खतम होने की उम्मीद है और इसकी लागत भी अब बढ़ चुकी है ये प्रोजेट हिंदूओं के चार पवितर स्थलों बद्रीनाथ के दारनाथ यमनोत्री और गंगोत्री को जोड़ने वाली चारधा महमार परियोजना का हिस्सा है इसे बनाने वाली नवयूक कंपनी और इसा के आस्तरंगा और आंध प्रदेश के मचली पटम बंदरगाहों को विक्सित करने के साथ साथ मुंबई पुने एक्स्प्रस वे ब्रंपुत पर तयार 9 किलोमीटर से लंबे पुल को तयार करने जैसे कामों में सामी होने की बात क साइट के अनसार कंपनी भारत में सबसे लंबे काजी गुंड बनिहाल हाइवे प्रोजेट का काम भी कर रही है नवयूक सिचाई पर योजनाओं समुद्री बुन्याजी धाचे तयार करने और पन्बिजली और थर्मल पाउर प्रोजेट के छेत में भी मौजूद है फरक् अपना लोगों पर क्रेन गिर जाने के वज़ा से हुई थी पुलिस ने इस मामले में लापरवाही के कारण मौत चोट पहुचाना और दूसरों की सुरच्छा को खत्रे में लाना जैसी धाराओं में केस दर्ट किया था इसके निर्मार कार में लगी दो कंपनियों में से ए उन्हें कैंसिल कर दिया था उत्तरकाशी की घतना के बाद सोशल मीडिया और आदानी समु को लेकर सवाल भी उठे और दावा किया गया कि और замुलीं इसके बदानी समु ने बयान प्रियोजना के निर्माड में वो किसी भी रूप में सामिल नहीं है हाला कि अडानी इंटरप्राइजेग्ट और नौयूग इंजिनिरिंग कंपनी एकन्ड परियोजना में साथ साथ काम जरूर कर रहे हैं अब चलते चलते ये भी जाल लीजे कि आखिर केंसरकार ने अपने ह परियोजना को किसी भी तरह सुरू करने के लिए कुछ बड़े खेल किये दरसल पर्यावरन और कच्चे पहाड़ों के साथ छेछा के आधार पर इस परियोजना के बिरोध को धता बताने के लिए और अनेक विस्योसग्यों के अनुसार तो बद्नेती से केंसरकार ने इस प उसकी अपनी विसेशक समीद की रिपोर्ट और राजमार के अंधादूं चोरीकरन के खिलाप उसकी सिपारिसों को परियोजना के पच्च में लोगों को भर कर बनाई गई एक कमेटी ने इस आधार पर खारिच कर दिया था कि या लाखों लोगों की पवित्र चार धामों क ये तीर थे आत्रा करने की आकांचाओं का सवाल है और राश्टिय सुरच्चा का भी सवाल है ताकि उपकरनों को चीन से लगने वाली सीमा तक पहुचाया जा सके ये दो हवाला केंसरकाल ने तब सुप्रिम कोर्ट में दिया था इन्हीं की आर में उसने ये परियोजना च जनसी ने इस छित्र के लिए सकती से पालन के लिए कोई निर्मार समंदी प्रोटोकाल तयार भी किया है क्या कोई भी स्वतन निकाय है जो इस तरह के नियमनों की निगरानी कर रहा हो तथा उनका पालन करा रहा हो जैसा कि मिसाल के तोर पर यूरोपियन यूनियर में होता ह क्या पर्योजनाओं की डिजाइनिंग तथा उनके परिपालन से पहले संचित भूस संवचनात्मा का धेन कराये जाते हैं अब ताजा मामले में उत्तराखन सरकार ने जाज कमेटी का ठित कर दी है जिसमें कई सरकारी सोथ तथा कादमिय संस्थाओं को रखा गया है ये कमेट परिजाज करती है अपनी रिपोर्ट सरकार को देती है और उन रिपोर्टों को क्या होता ये इश्वर ही जाने है वैसे कुल मिला के इस सुरंग हाथ से के बाद एक सबक तो मिल ही गया है कि उत्तराखन के पहाड़ बेहत कच्चे हैं बेहत युवा हैं उनसे छेरचार करना गुना ही साबित होगा वो चाहे धर्म के नाम पर ही हो भविस में एक सुरंग रेल मार्ग भी बनाया जाना है वो भी हिंदुत के लिए ही बनाया जाना है चारधाम के लिए बनाया जाना है अब सोचने वाली बाद मोटा मोटी ये है कि धार्मी का स्था अपनी जखे है ले आपदाई थी तो इसी घटनाई फिर बढ़ेंगी क्योंकि ज्यादा तर लोग धार में जिस्टिसे इन जगहों पर नहीं जाते हैं वो घूमने सर सपाटा करने मोज मस्ती करने जाते हैं अब उसे आप धर्मकार अचोला पहना दीजिए कुछ भी कहिए रहा मंदिर बन रहा ह लेकिन विकास उस कीमत पर करना चाहिए जिससे प्रकित के साथ कोई छेड़ खार नहों धन्यवाद